नमस्कार दोस्तों स्वागात थैं एक नहीं विडियो में दोस्तों अगर आप सुरुर Men रह कर पढ़ाई करना चाते हैं तो आपको एक होस्टे का.. ज़रोत को खोगा या फिर आपको एक कमरा का ज़रोत कोगा दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि आप एक अच्छा कामरा कैसे चुन सकते हैं या फिर आप एक अच्छा होस्टल में कैसे रह सकते हैं आपको किसी भी होस्टल में जाने से पहले आपको किन-किन चीजों पर ध्यान देना होगा इस सारा चीज हम लो अगर आपको पसंद ना है तो फिर आप अपना पढ़ाई पर ध्यान किसे दे पाईएगा आपका जोब करते हैं जोब पर आप किसे काम कर पाईएगा जब आपका मनी अच्छा ना लगए तो आपको मैं यहां पर कुछ पॉइंट लिखाऊ इस पॉइंट के अगर आप ज्या किलेमेटर के बीच होना चाहिए इससे ज्यादा होगा तो आपको फिर दिखते हैं तो सब्सक्राइब आपको बाड़ा खर्चा बढ़ जाएगा इसलिए दोस्तों इसको भी ध्यान दीजिएगा लोकेशन कोसिस कीजिएगी आपको जहां में आप जोब भी कर रहे हैं उसके सामने हो एक किलोमेटर का तरकत हो तो बहुत ही अच्छा है दूसरा बेट पर रूम दोस्तों अगर आप आप पढ़ाई कर ही नहीं पहेंगा तो पर दिसकेस्टन जाधा होगा बाक्चित जाधा होगा इससे पढ़ाई फोकस अब कम हो जाएगा आपका इसको ध्यान दीजिएगा पुसित कीजिए दो या तीन विजारती दो या तीन बेड़ है उसी रूम को आप लीजिए दूस से खाना बनाना नहीं चाहते हैं उनको खाना बनाना मतलब टाइम और श्टाइब कर लगता है तो उनके लिए मेंस तो बहुत ही जरूरी है और मेंस में सबसे बड़े की चीजिए आपको क्या-क्या फूड मिलता है यह भी देख लीजेगा आप अगर होस्टल में आपना च काता है कोई नहीं काता है तो उसको भी पता चले शुल जाएगा इस माहल के इसा यह पता जरूर कर लीजेगा वंहें यह स्टल सेलेक्ट ठावाको बढ़ा घधारती जो आप रह रहें उनसे बात ही किजी आप कि कैसा माहल है कि नहीं क्या-क्या यहां पर दिक्कत है यह सारा चीज़ आप उनसे बहतर जानिएगा इसलिए उनसे आप बात जिरूर किजिएगा दोस्तों आगला पॉइंट आप किसी भी होस्टल में या कैसी भी कामरा लेने से प मतल rond लिए लाइट कड़ गया तो फिर मोट नहीं चला मोटर आट किल ते पानी नहीं उठा अब पाणी अगर नहीं उठा तो बहुत दिक्कत होता रहा है उससलिए देमलत गूश्टल में फाद नहीं में नहीं क्योंकि दोस्तों बातरूम को ध्यान देते नहीं क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं अगर उस्तों होस्टल में रहने के लिए यहां पर आपको कितना किराया देना पड़ेगा यह भी बहुत कि साथ हजार के विच आपको होस्टल और मेस दोनों मिल जाएगा मतला उखाने पीने का भी और रहने का भी आपको 5000 के अंदर जाता है अब दिखिये कहीं पर जयादा होता है कहीं भी कम भी होता है और दुस्ता अगर आप रूम लेकर रहना चाहते हैं तो रूम में आपको र तो मैं कहना चाहता हूं दोस्तों आप इतना पैसा कभी नहीं दीजिएगा क्योंकि दोस्तों यह पहले ले देता भी नहीं है अगला है तो आपको गेट कितना बज़े ओपन होता है और कितना बदे क्लोज होता है यह आप देख लिजिएगा क्योंकि दोस्तों अगर आप माले जॉब कर रहे हैं तो जोब के लिए तो कभी रात साथ आठ नो तक बज़ सकता है रात का तो उससे में आपका क्लोज हो जात आपको दिक्रत तो नहीं है ना आप गाड माले आपको बोलने लगता कि आप इतना रात को आते हैं इसा समय सा नहीं होना चाहिए क्योंकि आप काम तभी कर पाएगा ना दोस्तों अच्छा से जब आप जिस जगहां पर रहते हैं वहां आप सभी तरीके से रह पा रहे हैं आपको घर ही अंच्छा नहीं है घर में मन नहीं लग रहा है तो क्या अका मिलेगा नहीं लगे घर में त्यारी करते हैं आंल्लाइन में जर्म पड़ता है तो वह या पर उनर बुलिए इसका ब्याइब कैसा है मालिक ओहां कैसा बातचित करता है आपसे मान लिया आपका भड़ा थोला लेट हो गया आप किसी करने पैसा दे नहीं पार है तो उसमें मालिक आपके भड़ा कराया कि आचासा बात करिए भी इंपोर्टेंट है यहां पर भी तो वह सब्सक्राइब दोस्तों अगला जो पुइंट है वह इंपोर्टेंट फैक्टर रहें इसे मैं इसलिये लिखा हो कोई दोस्तों बोस्त अब जब भी कामरा लीजेगा न तो देखेगा आपको नेचिरोल हवा नहीं मिलेगा या पर आपको सन लाइट हो नहीं मिलेग इससे आपको मतलब दिख्केत हो सकते हैं मुझे तो प्रस्टनली बहुत ही अच्छा लगता है कि अगर जिस रूम में ख्रीकी नहीं तो आप मतलब रहने का मन ही नहीं करता है आप देखिएगा आपके जिससे हैं लेकिन मुझे चाहता हूं कि जहां खिड़किया वहीं पर र जचसे झाहता है जमनख़किते हैं मेंऱ रहने कोद़के प्राव्यों